Hello everyone, welcome to DynamicStudy. How are you? I think आप सब लोग फाइन होंगे, अपने घर पे सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे। तो आप अपने घर पे ही रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। कोरोना वायरस बहुत बुरी तरीके से फैल रहा है हर जगह। तो आज हम कोई सब्जेक्ट या कोई टॉपिक नहीं डिस्कस करने जा रहे हैं। आज हम डिस्कस करेंगे सिर्फ स्ट्रेटजी कि हम ugc net exam के लिए कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं और हम क्या स्ट्रेटजी अप्लाई करें जिससे हमारा ugc net exam easily qualify हो जाए। तो ugc net exam हम पेपर टू के लिए डिस्कस कर रहे हैं, पेपर टू Computer Science। किसी और सब्जेक्ट के लिए भी एप्लीकेबल हो सकता है, लेकिन हमारा यहाँ पे मेन फोकस है Computer Science के लिए। तो जैसा कि आपको पता है हमारे पेपर टू में टेन यूनिट्स हैं और हर यूनिट से टेन एमसीक्यूज पूछे जाते हैं और यूनिट टेन है, लेकिन हमारा सिलेबस बहुत ज़्यादा वाइड है। आप सबको पता है कि कितना वाइड सिलेबस है। उन टेन यूनिट्स में हमारी कम से कम ट्वेंटी सब्जेक्ट्स तो कवर हो रखे हैं। तो फर्स्ट थिंग, सबसे फर्स्ट आपको क्या करना है, आप अपने सिलेबस की हार्ड कॉपी निकलवाइए अगर अब तक आपने नहीं निकलवाई है। अगर अब तक आप जस्ट मोबाइल से स्टडी कर रहे हैं कि हाँ ये टॉपिक मैंने कर लिया, ये नहीं किया या ये रहता है, तो उसकी सबसे पहले हार्ड कॉपी आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि जब तक हार्ड कॉपी नहीं होगी सिलेबस की आप अच्छे से कवर नहीं कर पाएंगे कि कौन सा टॉपिक आपने किया है, कौन सा टॉपिक नहीं किया, कौन सा टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कौन सा इंपॉर्टेंट नहीं है। क्योंकि बहुत सारे, अब इतने सारे टॉपिक्स हैं सिलेबस के अंदर, आप लोग खोल के देखोगे तो कम से कम आठ पेजेस के अंदर हमारा सिलेबस है, तो उसमें बहुत सारे टॉपिक्स हैं। तो बहुत सारे टॉपिक तो उसमें ऐसे हैं जिनसे कभी कोई क्वेश्चन ही नहीं पूछा जाता, वो जस्ट गिवन है। तो आप अगर आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना है तो आप सारे टॉपिक्स कर सकते हैं, लेकिन जस्ट नेट क्वालिफाई करने के लिए सारे टॉपिक स्टडी करने की कोई नीड नहीं है, क्योंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा वाइड है। तो फर्स्ट पॉइंट क्या करना है आपको, सिलेबस को की हार्ड कॉपी निकलवानी है। देन सेकंड क्या करना है आप लोगों को, हार्ड कॉपी के बाद सिलेबस में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को सिलेक्ट कीजिए। अपने सिलेबस के अंदर हाइलाइटर से या पेंसिल से या पेन से हाईलाइट कीजिए कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, और वो इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको कैसे पता चलेंगे, थ्रू प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा के देखेंगे यूजी या फिर नेट से डाउनलोड करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है। कहीं आप ऐसे ही कोई भी टॉपिक पढ़ने लग रहे हैं और आपको यही नहीं पता इस और आपको बाद में पता चले कि इस टॉपिक से तो कभी NTA exam में क्वेश्चन ही नहीं पूछा गया। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखिए। और अगर आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं है तो डाउनलोड कीजिए। और साइड बाय साइड हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की भी सीरीज चला रहे हैं, जिसमें मैं पर्टिकुलर डेली एक टॉपिक से एक टॉपिक से अगर हो सकता है तो दो, मैक्सिमम तीन से चार भी वीडियोस हमारी एक टॉपिक से कवर होती हैं। मैं सारे क्वेश्चंस करवाने की कोशिश करती हूँ कि किसी भी टाइप का कोई क्वेश्चन हो, क्योंकि हर क्वेश्चन में अलग कंसेप्ट होता है। थोड़ा सा भी चेंज हुआ क्वेश्चन की स्टेटमेंट, वहीं पे हमारा कंसेप्ट चेंज हो जाता है। तो इसलिए हमने वो सीरीज भी चलाई हुई है, आप वहाँ से भी अपने कुछ क्वेश्चंस कवर कर सकते हैं जिन क्वेश्चंस की आपको एक्सप्लेनेशन चाहिए। तो नेक्स्ट, अगर इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के बाद आपको ये पता चलेगा कि आपको कौन से टॉपिक करने हैं और कौन से टॉपिक आपको नहीं करने, क्योंकि अ-, अगर आप, आपको मान लिया इम्पोर्टेंट टॉपिक है और वो आपको आता है तो, तो ठीक है, आप उसको कवर कर लोगे। अगर कोई इम्पोर्टेंट टॉपिक है और वो आपको आता ही नहीं, तो अभी आपके पास बहुत सारा टाइम है। जैसा कि अभी कुछ नहीं कह सकते कि एग्जाम कब होगा, मे बी दिसंबर में ही हो, अब तक तो कोई नोटिफिकेशन ऐसी है नहीं कि कब होगा, हमारी डेट भी आगे बढ़ गई है फॉर्म फिल की। तो इसलिए आप जब तक उस टाइम तक आप अच्छे से अपना सारा सिलेबस कवर कर सकते हैं। तो इसलिए जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है और आपने नहीं किए हैं तो आप उनको पहले कीजिए सारे क्वेश्चंस को। और क्वेश्चंस अटेम्प्ट, क्वेश्चन जब आप देखेंगे तो उससे आपको टॉपिक का आइडिया हो जाएगा कि कौन-कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट, क्योंकि NTA exam में ना क्या है, ज़्यादा डीपली नहीं पूछता, उसमें सिर्फ और सिर्फ जस्ट बेसिक अगर आपको नॉलेज, अगर आपको कंसेप्ट की नॉलेज है ना, तो आप क्वेश्चन को इजीली टिक कर सकते हैं कि, कि ये इसका राइट आंसर होगा। तो इसलिए आप इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अगर नहीं आता तो उसका भी एक बार ओवरव्यू जरूर लीजिए, ताकि उससे आपको थोड़ी सी तो क्लियरिटी हो, और अगर एग्जाम में जस्ट अगर सिंपल सा क्वेश्चन आता है तो आप इजीली सॉल्व कर सकें। उसके बाद अगर हम बात करें तो आप अपने खुद के नोट्स प्रिपेयर कीजिए। अभी टाइम बहुत सारा है, यूट्यूब से पढ़ते हैं या फिर गूगल से पढ़ते हैं, जहाँ कहीं से भी आप स्टडी करते हैं, आपके पास बुक्स हैं, तो जस्ट बुक्स पढ़ने से कुछ नहीं होगा जब तक आपने अपने खुद के नोट्स नहीं बनाए हैं। क्योंकि बुक से आज पढ़ लिया, एक महीने बाद अगर आप देखेंगे तो आपको वो ये लगेगा रिमाइंड ही नहीं है वो बातें, क्या पढ़ी थी, क्या नहीं था, क्या था क्या नहीं था। और अगर नोट्स होंगे तो उनसे आपको आइडिया रहेगा कि हाँ मैंने ये चीज़ कवर कर ली है, मैंने ये चीज़ पढ़ी है, मेरे को याद है। तो नोट्स अगर जो खुद के नोट्स बनाते हैं तो वो चीज़ें ज़्यादा देर तक माइंड में रहती हैं, और हम स्टडी करने का भी एक आइडिया मिलता है कि हमें स्टडी करने ये ये नोट्स करने हैं, पूरी बुक नहीं पढ़नी। तो उसके बाद अगर हम बात करें तो रिवीजन मोस्ट इम्पोर्टेंट है। रिवाइज कीजिए, आप अपना एक शेड्यूल बनाइए, टाइम टेबल बनाइए। टाइम टेबल चाहे ज़्यादा नहीं तो कम से कम, कम से कम आवर्स का टाइम टेबल बनाइए। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने चार घंटे का अगर आपका टाइम टेबल बनाया है तो चार घंटे पढ़िए, डेली आप टाइम दीजिए, और उस चार घंटे में से आप minimum half an hour revision के लिए ज़रूर दीजिए। डेली रिवाइज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और रिवाइज करते हुए आप, आपको रिवाइज ये नहीं है आप सारे नोट्स रिवाइज करें, आप अपनी शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर कर सकते हैं।
ठीक है, मान लिया आपने एक सब्जेक्ट कवर कर लिया, उसके बाद जब आप उसको दोबारा से रिवाइज करें तो आप जब दोबारा रिवाइज करेंगे तो आपको याद रहेगा कि कौन सा टॉपिक आप भूल रहे हैं, कौन सा टॉप, कौन सा मेन पॉइंट आपको याद नहीं रह रहा, ये डेफिनेशन याद नहीं रह रही या शॉर्ट ट्रिक याद नहीं रह रही। कई जगह शॉर्ट ट्रिक अप्लाई होती है, कई जगह डेफिनेशन प्रॉपर होनी चाहिए कि डेफिनेशन याद होनी चाहिए, तो उसको आप अपने शॉर्ट नोट्स में रखिए और शॉर्ट नोट्स को डेली मॉर्निंग में रिवाइज कीजिए। मैं तो कहूँगी मॉर्निंग में रिवाइज कीजिए, क्योंकि मॉर्निंग में जब हम रिवाइज करते हैं तो वो हमें काफ़ी देर तक याद रहता है। उसके बाद अगर हम बात करें, कॉन्टिन्यूटी रखिए, यानी कि कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। ये नहीं अगर आपने चार घंटे का अपना स्टडी प्लान बनाया तो आप आज आठ घंटे पढ़ लिए और कल दो दिन आप एक घंटा भी ना पढ़े, फिर से आप आठ घंटे पढ़ लिए, फिर दो दिन दो दिन बिल्कुल भी ना पढ़े। तो आप कंटिन्यूटी रखिए, चाहे आप डेली चार घंटे ही पढ़ रहे हैं तो डेली चार घंटे ही पढ़िए। ये नहीं है ज़्यादा टाइम अगर नहीं दे सकते तो मत दीजिए, जितना टाइम आप दे सकते हैं वो टाइम दीजिए, लेकिन कंटिन्यूटी ज़रूर रखिए अगर आपको एग्ज़ाम क्रैक करना है तो। और नेक्स्ट थिंग, आप प्रीवियस ईयर पेपर्स लगाइए, प्रीवियस ईयर पेपर्स लगाइए। उससे क्या होगा, उससे आपको टाइम मैनेजमेंट करना आएगा। आपको एग्जाम टाइम पे एकदम से ये नहीं होगा इतने टाइम में मेरा पेपर होगा या नहीं होगा, पता नहीं हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, तो वो जो फोबिया सा होता है एग्जाम से पहले वो नहीं होगा अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर्स लगाए हैं। अब प्रीवियस ईयर पेपर से एक तो आपका टाइम मैनेजमेंट होगा कि आप दो घंटे में हंड्रेड क्वेश्चंस करते हैं। 2018 जुलाई से हमारा जो पैटर्न है पेपर का वो चेंज हो गया है, वो उसमें सिर्फ पेपर वन और पेपर टू दो ही पेपर हैं। उससे पहले 2017 तक हमारे तीन पेपर होते थे, पेपर वन कॉमन सबका जो है, पेपर टू और थ्री Computer Science के। लेकिन 2018 से लेके 18 से और अब तक आगे जो एन टी हमारा एग्जाम होता है वो हमारा पेपर टू होता है Computer Science के लिए, जिसमें हंड्रेड क्वेश्चंस आते हैं। वो हंड्रेड क्वेश्चंस हमें दो घंटे में करने होते हैं, तो इसलिए आप प्रीवियस ईयर पेपर्स को लगाइए, उससे आपको आपका टाइम मैनेजमेंट होगा। जुलाई 2018 से हमारे चार पेपर हो चुके हैं जिनसे जिनमें ये पैटर्न फॉलो हुआ है, तो आप ये भी लगा सकते हैं, उससे पहले के जो हैं वो भी लगा सकते हैं। उससे आपको जस्ट आइडिया तो ज़रूर होगा कि पेपर को अटेम्प्ट कैसे करना और पेपर में किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो 15 टू 20 डेज जब हमारे एडमिट कार्ड्स आ जाएंगे, आप मान लिया आपने पाँच फाइव मंथ की स्ट्रेटजी प्लान की है कि आप फाइव मंथ में अपना सारा सिलेबस कवर कर लेंगे, तो उन फाइव मंथ्स में जब हमारा एग्ज़ाम पास होगा, जब हमारे एडमिट कार्ड्स आने वाले होंगे, तो जो लास्ट के फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज हैं उस टाइम तक जितना आपने स्टडी किया है जस्ट उसको रिवीजन की नीड है।
क्योंकि हमारी टेन यूनिट्स हैं, टेन यूनिट्स में ट्वेंटी सब्जेक्ट्स और उन ट्वेंटी सब्जेक्ट्स को कम से कम ट्वेंटी दिन तो ज़रूर चाहिए लास्ट में रिवाइज करने के लिए, क्योंकि सिलेबस इतना सारा हो जाता है। जब हम अपनी कॉपियाँ भरते हैं तो वो कॉपियाँ तो इतनी भरी होती हैं, लेकिन बाद में होता है ये किया ये नहीं किया, तो इसलिए क्या ज़रूरी है शॉर्ट नोट। और जो फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज जब आप अपने पूरे सिलेबस को एक बार रिवाइज करेंगे तो आपको सारी बातें माइंड में रहेंगी और आपको एग्ज़ाम वाले दिन फोबिया नहीं होगा, आप इजीली एग्जाम देंगे इजी मोड में, ठीक है। और एक और चीज़ कर सकते हैं आप, अगर आपके पास अवेलेबल हो तो आप गेट के प्रीवियस ईयर या फिर इसरो के प्रीवियस ईयर या फिर जेस्ट के प्रीवियस ईयर, ये क्वेश्चंस भी लगाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि गेट, इसरो या फिर जेस्ट इनमें थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चंस आते हैं और ugc net exam में बहुत लो लेवल के क्वेश्चन आते हैं, बहुत तो नहीं कह सकते लेकिन ये है इनसे तो लो लेवल आता है। तो अगर हम हाई लेवल के क्वेश्चंस कवर कर सकते हैं तो हम इजीली नेट वाले क्वेश्चंस को इजीली कवर कर सकते हैं। ये स्ट्रेटेजी प्लान, प्लान मैं जो आपको बता रही हूँ ये मैंने खुद भी फॉलो किया था और मैं, मैं ये कहूँगी कि आप इस स्ट्रेटेजी प्लान को फॉलो कीजिए। I think ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। और अगर आपको फिर भी कोई क्वेरी रहती है किसी भी कंसेप्ट में, किसी भी डाउट में, या कोई टॉपिक नहीं प्रॉपर अच्छे से हो पा रहा, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपकी क्वेरी को ज़रूर रिजॉल्व करेंगे। Thank you so much, all the best for your future.